नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज Mumbai Indians versus Kolkata Knight Riders, इन दोनों के बीच में मुकाबला कैसा होगा, कौन ट्रंप प्लेयर होगा, फ्लॉप प्लेयर कौन सा होगा, कौन किसे कितने बार आउट किया हुआ है, ये सब कुछ बताऊंगा। इसके साथ साथ बैटिंग ऑर्डर क्या होगा, बॉलिंग ऑर्डर क्या होगा, कितने बैट्समैन हमें फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग में रखने होंगे, ये सारा कुछ डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। Mumbai Indians versus Kolkata Knight Riders fifty first match है तीन मई साढ़े सात बजे से, और ये जो मैच है ये वानखेड़े स्टेडियम पर होने वाला है। देखिए यहाँ पर दोस्तों पिछला चार मैच हो चुके हैं, उससे पहले के भी सारे रिकॉर्ड हैं, बट जो चार मैचेज हुए हैं ये ठीक है, ये जो चार मैच हुए हैं यहाँ पर देखिए दो मैच चेज हुए हैं और दो मैच चेज नहीं हुए हैं। जो चेज नहीं हुए हैं वो देखिए दो सौ चौंतीस पर पांच विकेट जब फर्स्ट इनिंग में बना था तो सेकेंड इनिंग में दो सौ पांच रन बने थे आठ विकेट पर, ठीक है। इसके बाद एक सौ छियानवे रन आरसीबी बनाई थी, एमआई ने एक सौ निन्यानवे रन बनाए थे, तीन विकेट पर रन चेज हुआ। यहाँ पर दो सौ छह रन बनाया और एमआई ने एक सौ अट्ठासी बनाए रन चेज। मतलब थोड़ा सा मुकाबला ऐसा नहीं है कि वन साइडेड है, टीम पहुंच रही है वहां तक, बट चेज दो बार नहीं हुआ है, दो बार हुआ है। चलिए अब दूसरी पॉइंट्स पर क्या बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि स्पिनर्स का अगर ध्यान से देखा जाए तो लास्ट के पांच मैच यहाँ पर जो हुए, यहाँ पर सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को कोई हेल्प नहीं मिल रहा है। सेकंड इनिंग में, फर्स्ट इनिंग में एक से तीन विकेट का रेशियो हो सकता है, एक से दो विकेट तीन विकेट मिल सकता है फर्स्ट इनिंग में स्पिनर को, बट जो रेशियो है वो यही कहता है कि सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को कोई हेल्प नहीं मिल रहा है। यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को थोड़ा सा ज्यादा हेल्प मिल रहा है और उसके अकॉर्डिंग ही सारी चीजें होंगी। अब थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं अब क्या क्या देखना है। देखिए विकेट्स की अगर जहां तक बात करें तो ऐसा नहीं है, स्कोरिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं। देखिए दो सौ रन बने, एक सौ छियानवे, लगभग दो सौ, लगभग दो सौ। यहाँ पर एमआई ने जो पहला मैच था एक सौ पच्चीस रन बनाए, ठीक है, जहां पर राजस्थान रॉयल्स ने ये मैच चेस कर लिया था, तो एक सौ पच्चीस रन बने थे नौ विकेट पर, ठीक। फिर दो सौ, दो सौ अठारह, दो सौ बारह, दो सौ, यानी लगभग यहाँ पर आपको दो सौ प्लस का स्कोर देख बनते हुए दिखाई दे सकता है, जो यहाँ पर आपको स्कोरिंग पैटर्न कह रहा है, उसी के अकॉर्डिंग हमें आगे चलना है। विकेट्स की बात करें, ठीक है, तो फर्स्ट इनिंग में चार से सात विकेट गिर सकता है। और अगर सेकेंड इनिंग की बात करें तो देखिए जो मैच चेज हुए तीन विकेट पर, चार विकेट पर, दो विकेट पर, चार विकेट पर, चार विकेट पर, देख रहे हैं। तो आपको जब टीम बनानी है दोस्तों तो आपको ये देखना है कि अगर रन चेज हो जाएगा, मान लो कि मुंबई इंडियंस सेकंड बैट करती है, आपको लग रहा है कि ये रन चेज हो जाएगा, तो उस केस में हम यही देख रहे हैं कि जितने भी रन चेज हुए हैं वो ज्यादा से ज्यादा दो से चार विकेट गिर रहे हैं, नहीं तो छह विकेट, आठ विकेट, आठ विकेट, छह विकेट, देख रहे हैं छह से आठ विकेट गिर सकता है अगर चेस नहीं हुआ तो। और ये कोई भी नहीं कह सकता अभी क्रिकेट है कि मैच चेंज हो जाएगा या जो कुछ भी हो दोस्तों, किसी पर भी भरोसा मत करो। मैंने खुद कल भरोसा करके पछता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ग्राउंड पर हम होते नहीं हैं और जो ग्राउंड से रिपोर्ट आती है उस पर हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए नहीं सुनना है, किसी की भी बात नहीं सुनना है, अपने दिल की सुनो। दिल क्या कहता है, रिकॉर्ड क्या कहता है। रिकॉर्ड ये कह रहा है कि जब भी मैचेस चेज हुए हैं तो दो से चार विकेट गिरे हैं और जब चेज नहीं हुआ तो सात से आठ विकेट गिरे हैं, और यही कंडीशन आपको अप्लाई करनी है, ठीक है। ये हो गया स्कोरिंग पैटर्न हमारा कि किस तरीके से रन यहाँ पर बन रहा है। अब थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या हुआ। पेसर्स वर्सेज स्पिनर्स का मुकाबला अगर देखा जाए तो चार मैच में पेसर्स ने अड़तीस विकेट लिए हैं। देख रहे हैं, पेसर्स ने चार मैच में अड़तीस विकेट लिए हैं, वहीं पर स्पिनर्स ने चार मैच में मात्र आठ विकेट लिए हैं। लेकिन एक और चीज है कि स्पिनर्स को मात्र छत्तीस ओवर मिले हैं और पेसर्स को 115 ओवर मिले हैं इस ग्राउंड पर करने के लिए। लेकिन फिर भी अगर ध्यान से भी देखा जाए तो मुकाबला जो है पेसर्स ज्यादा विकेट लेके जा रहे हैं, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं तो अब फर्स्ट इनिंग और सेकेंड इनिंग की बैटिंग ऑर्डर क्या कहती है। सबसे पहले आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो ताकि मैं आपको आगे बता सकूं, क्योंकि जब मैं बताने लगता हूं तो मैं फिर दिमाग से सारी चीजें निकल जाती है। आई होप कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए अब थोड़ा सा देखते हैं कि जो लास्ट के चार मैचेज हुए हैं यहाँ पर, ये वो बैरियर है, ठीक है, जो 2023 का आंकड़ा है। मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूं, ये 2023 का आंकड़ा है और ये 2024 का आंकड़ा है, ठीक है। अब हमें क्या देखना है, इस पे इसके ऊपर फोकस करते हैं। सबसे पहले जो इस साल इस साल जो 2024 में मुकाबला हुआ, पहले मैच में टॉप फोर बैट्समैन फ्लॉप, दूसरे मैच में टॉप टू चले, तीन नंबर का फ्लॉप, तीसरे मैच में, चौथे मैच में ओपनिंग जोड़ी फ्लॉप। देख रहे हैं, मतलब ये कंडीशन यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि ओपनिंग में थोड़ा सा चांसेज है कि ये लोग फ्लॉप होके जा सकते हैं, जो हमारे सामने सीन दिखाई दे रहा है। इनफैक्ट तीन नंबर का प्लेयर भी यहाँ पर तीन बारी फ्लॉप हुआ है, ठीक है। चार नंबर का प्लेयर आपको एवरेज से अच्छा परफॉर्मेंस करके जा रहा है, जो यहाँ पर चार नंबर का रिकॉर्ड दिखाई दे रहा है। पांच नंबर का भी फ्लॉप, अब कौन दे रहा है, छह नंबर, ठीक है। तो आपको दोस्तों रोटेशन भी ऐसे ही करना होगा, ठीक है। देखिए क्या है कि सब लोग को, बहुत सारे लोगों को यह कंफ्यूजन हो जाता है कि किस तरीके से करना है। ये जो बैटिंग ऑर्डर है कहां तक हमें करना चाहिए, हमें करना चाहिए मैक्सिमम चार से पांच बैट्समैन तक, क्योंकि उसके बाद हमें ऑलराउंडर सेक्शन और बॉलिंग सेक्शन में हम पहुंच जाते हैं। तो जब हम चार से पांच में करने हैं, मैं पहले ज़्यादा टीम से नहीं खेलता था, एक दो टीम से खेलता था, रिस्क पूरा भरपूर लेता था, ठीक है। लेकिन अब मैं ज़्यादा टीम से खेलना शुरू किया हूँ, तो मैं आपको जो भी टीम अभी प्रोवाइड करूंगा एक एक प्लेयर्स को रोटेट करते हुए दूंगा। जैसे कि मैं क्या करता हूं, पहला मैच रखा जिसके अंदर में दोनों ओपनर को हमने रखा, तीन नंबर के फ्लॉप कर दिया, चार पांच और छह में से किसी एक को ले लिया, ठीक है। तो ऐसे ही आपको भी करना है। फिर दूसरा टीम बनाइए, उसमें से किसी एक ओपनर को उठाइए, ठीक है, फिर तीन नंबर, फिर चार पांच छह में से किसी एक को। तो ऐसे ही रोटेशन आपको करना है। अब वो चीज कैसे होगा तो ये मैं आपको यहां पर समझा देता हूं। प्लेइंग इलेवन ये है जो आपके सामने दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब यहां पर मान के चलते हैं मुंबई इंडियंस अगर बैट फर्स्ट करती है मुंबई इंडियंस अगर बैट फर्स्ट करती है तो हम ईशान किशन और रोहित शर्मा दोनों को अपने टीम में लेंगे, ठीक है। सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप कर देंगे, तिलक वर्मा को ड्रॉप कर देंगे, या फिर तिलक वर्मा को आप लेकर जाइए। तो आपके सामने तीन बैट्समैन जो है इंपॉर्टेंट हो गए, ईशान किशन, रोहित शर्मा, तिलक वर्मा। अब क्या कीजिए, नेक्स्ट टीम बनाइए, इसके अंदर से ईशान किशन और रोहित शर्मा दोनों में से किसी एक के साथ जाइए। मान लेते हैं हम रोहित शर्मा के साथ चले जाते हैं, ठीक है, रोहित शर्मा के साथ चले जाइए। तो फिर आप रखिए किसको, सूर्य कुमार यादव, फिर तिलक वर्मा को ड्रॉप कर दीजिए, फिर आप पांच और छह यानी कि हार्दिक पांड्या या फिर एन वधेरा, नेहल वधेरा, इन दोनों में से किसी एक के साथ चले जाएंगे। मान लीजिए कि हम लोग नेहल वधेरा के साथ चले गए तो हमारे पास तीन बैट्समैन हो गए, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव और नेहल वधेरा। ये रोटेशन दोस्तों आप लोगों को करनी है, ठीक है, क्योंकि दो और तीन अगर ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके चला जाएगा तो चार नंबर वाले का चांसेस ज्यादा होता है कि वो आउट हो जाएगा, ठीक है, ये कंडीशन होता है। अब यहां पर एक और कंडीशन होगा, क्योंकि मैं आपको जो चीजें समझा रहा हूं, देखिए क्या है, ईशान किशन का परफॉर्मेंस तो चलिए ठीक है, रोहित शर्मा पिछले दो से तीन मैच से फ्लॉप चले जा रहे हैं, सूर्य कुमार यादव दो मैच से फ्लॉप चले जा रहे हैं, तिलक वर्मा का कंटिन्यू परफॉर्मेंस दिखाई दे रहा है, हार्दिक पांड्या पिछले मैच में परफॉर्म किए, नेहल वधेरा का सिलेक्शन परसेंट कम है, टीम डेविड भी पिछले मैच में परफॉर्म किए। तो यहां पर जो सिनारियो दिखाई दे रहा है ना कि ये जो दो बैट्समैन है ये कंटिन्यू दो तीन मैच से फ्लॉप अपनी आ, मतलब कि बेहतरीन पारी इनकी दो तीन मैच से नहीं आया, हो सकता है कि आज आए, तो इनके ऊपर नजर आप लोग जरूर रखिएगा फर्स्ट इनिंग में। तो आपको क्या करना है कि टॉप ऑर्डर से एक दो तीन को उठा लीजिए, फिर नेहल वधेरा, चार बैट्समैन को उठा लीजिए, एक टीम ऐसा बनाइए जिसके अंदर मुंबई की तरफ से चारों बैट्समैन हमने उठा लिए। हो सकता है कि आज ये लोग तगड़ा खेलकर जाएं, अगर फर्स्ट बैट मुंबई इंडियंस करती है तो एक टीम ऐसा बनाना है। इसके बाद जो मैंने रोटेशन बताया स्टैट्स का, उस तरीके से आपको रोटेशन करना है। सेम कंडीशन आपको यहां पर भी करना है, पी साल्ट और सुनील नारायण। अब चूंकि ये दोनों, अब आपको क्या ही कहा जाए, आप लोग भी, आप लोगों को भी पता है कि पी साल्ट और सुनील नारायण किस तरीके से मतलब इस आईपीएल में अपना हद मचा के बैठे हुए हैं। तो या तो इन दोनों को ही रखिए, अगर इन दोनों को रखते हैं तो फिर इनकी जरूरत नहीं है, सीधा आपको जरूरत पड़ेगी इन दोनों में से किसी एक की। एक टीम बना, इसके बाद नेक्स्ट टीम बनाइए जिसके अंदर से इन दोनों को ड्रॉप कर दीजिए, नेक्स्ट टीम बनाइए जिसके अंदर से इन दोनों को ड्रॉप कर दीजिए, और फिर आप रखिए ए रघुवंशी, वेंकटेश अय्यर, ठीक है, और आंद्रे रसल। फिर आपको एक एक को ड्रॉप करते जाना है। इसके बाद नेक्स्ट टीम बनाइए, फिर ए रघुवंशी, श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर, इन तीनों को हमने टीम में ले लिया। फिर नेक्स्ट टीम बनाइए ए रघुवंशी, श्रेयस अय्यर और आंद्रे रसल, फिर वेंकटेश अय्यर, रिंकू सिंह दोनों को ड्रॉप कर दीजिए। ये एक कंडीशन से आप टीम अप्लाई कर सकते हैं। ये मैं आपको सारा टीम जो मैं जो भी मैं आपको बता रहा हूं, ये सबका टीम मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कराऊंगा।
ठीक है, अब आगे देखते हैं। अगर फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग ऑर्डर को ध्यान से देखा जाए तो क्या हो रहा है इस ग्राउंड के ऊपर। पिछले चार मैच का अगर रिकॉर्ड ध्यान से देखा जाए, पिछले चार मैच का रिकॉर्ड अगर देखा जाए तो यहां पर देखिए, फर्स्ट मैच में तीन विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, तीन बॉलर को अच्छा खासा विकेट मिला। दूसरे मैच के अंदर दो बॉलर को ठीक ठाक विकेट मिला, बढ़िया। फिर तीसरे मैच में पांच विकेट एक ही बॉलर लेके गया। चौथे मैच में फिर दो विकेट एक बॉलर लेके गया। यानी कि कहीं ना कहीं ऐसा नहीं है कि बॉलर्स नहीं चल रहे हैं, बॉलर्स चल रहे हैं और तीन विकेट, दो विकेट तो है ही, दो विकेट तो कंटिन्यू है, दो विकेट तो हर मैच में गिर रहे हैं, तो तीन तीन विकेट भी गिर रहे हैं, पांच पांच विकेट भी गए हुए हैं इस ग्राउंड पर। ठीक है, तो हमें उस तरीके से ही अपने प्लेयर्स को चुनना पड़ेगा। उसमें सबसे पहले एक आएंगे right arm fast medium bowler, जो हमें हर हाल में यहां पर विकेट लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक प्लेयर है left arm fast medium bowler, जो कि एक ही बार यहां पर ऐसा हुआ है कि विकेट्स नहीं लिया है। अगर कोई लेफ्ट आर्म खेलेगा तो हम उसको अपने टीम में शामिल करेंगे। अब बात कर लेते हैं लेग स्पिनर की, तो लेग स्पिनर भी यहां पर ठीक ठाक परफॉर्मेंस किए हैं, ऐसा नहीं है कि इनको विकेट्स नहीं मिले हैं। देख रहे हैं दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, कंटिन्यू विकेट मिला हुआ है। तो ये कुछ खिलाड़ी हैं। अब इनको हम लोग इंप्लीमेंट करने के लिए क्या करेंगे, यहां पर देखिए बॉल फर्स्ट हमें क्या करना है, एक रखना है लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर, एक रखना है राइट आर्म फास्ट बॉलर और दूसरा कोई लेग स्पिनर। अब मान के चलते हैं कि अगर कोई लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हमारे टीम में नहीं है, मान लेते हैं कि नहीं है, तो फिर आप क्या कीजिएगा कि लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर की जगह पे आप राइट आर्म फास्ट बॉलर को दो कर दीजिएगा, या फिर एक राइट आर्म फास्ट बॉलर, एक लेग ब्रेक और एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स अगर कोई होगा तो हम उसे अपने टीम में शामिल कर सकते हैं। ये कुछ कंडीशन है जिसे हमें अपने टीम में अप्लाई करना होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले तो, जिसको लेना है। अब आइए हम लोग बात कर लेते हैं कि किस तरीके से बॉलिंग ऑर्डर को हमें अपनी टीम में शामिल करना है। तो अब देखते हैं कि क्या क्या है। मुंबई इंडियंस की तरफ से बॉलर पे फोकस करते हैं। Mohammad Nabi right arm off break है, कोइटजिया जो है right arm fast bowler, Piyush Chawla right arm leg break, Jasprit Bumrah right arm faster, Nuwan Thushara right arm medium faster. तो अब यहां पर अगर इन मुंबई इंडियंस बॉल फर्स्ट करती है तो फिर आपको जसप्रीत बुमराह को फिक्स करना है, ठीक है, याद रखिएगा जसप्रीत बुमराह को हर हाल में फिक्स करना है। दूसरा कोएटजिया को फिक्स करना है। तीसरे नंबर पे पीयूष चावला और नुवन थुसारा को आप लोग रोटेट कर लीजिएगा, या फिर नहीं तो आप सीधा मोहम्मद नाबी को रोटेशन में डाल दीजिएगा। ठीक है, इजी है। अगर हम लोग प्लेयर को डिवाइड कर देंगे, कहते हैं ना कि जब बड़े सपने हो, सपने अगर बड़े हो तो उन्हें टुकड़ों में बांट देना चाहिए। छोटे छोटे स्टेप में उन सपनों को पूरा कीजिएगा तो आपके सारे सपने पूरे हो सकते हैं। उसी तरीके से अगर प्लेयर्स ज़्यादा है तो उन प्लेयर्स को डिवाइड कर दीजिए कॉम्बिनेशन बनाकर। और ये कॉम्बिनेशन कैसे बनाना है मैं आपको बता सकता हूँ। एआई के थ्रू भी आप अपनी पूरी बेहतरीन कॉम्बिनेशन निकाल सकते हैं।
अगर आपको इन पांचों के साथ अगर कॉम्बिनेशन तैयार करना है तो आपको एआई ऑटोमेटिक सेकेंड भर में आपको पूरी कॉम्बिनेशन तैयार करके दे सकती है। और ये मैं आपको अगर समझ में नहीं आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं ये रोटेशन में पांच पांच प्लेयर को किस तरीके से कॉम्बिनेशन तैयार करेंगे इसके लिए मैं आपको एआई के थ्रू कैसे होगा ये मैं आपको समझा दूंगा, वीडियो बनाकर दे दूंगा, ठीक है। ये कंडीशन आपको यहां पर समझ गए होंगे, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कोलकाता के साइड से। अगर कोलकाता का टीम जो है वो बॉल फर्स्ट करती है तो क्या होगा। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं left arm faster Mitchell Starc. Mitchell Starc left arm faster, ठीक है, लेफ्ट आर्म फास्टर है, राइट आर्म फास्टर होगा। Mitchell Starc right arm faster नहीं है, लेफ्ट आर्म फास्टर है। दूसरा एक प्लेयर की आज एंट्री हो सकती है, आज कुछ चेंजेस होंगे याद रखिएगा। तो दूसरी एंट्री हो सकती है चेतन सकारिया का, ये भी left arm medium pacers bowler है। अब यहां पर राइट आर्म एक बचता है, कौन है वो? वैभव अरोड़ा, ठीक है। दूसरा कोई आ सकता है, हर्षित राणा भी अवेलेबल नहीं है, तो चेतन सकारिया का खेलने का फुल चांसेज है, ठीक है। तो आपको क्या करना है ये समझिए, एक टीम बनाया जिसमें से मिचेल स्टार्क को ले लिया, वैभव अरोड़ा को ले लिया और अपने वरुण चक्रवर्ती को ले लिया, तीन प्लेयर हो गए। इसके बाद मिचेल स्टार्क को हटा दीजिए, चेतन सकारिया को ले लीजिए, ठीक है, चेतन सकारिया, वैभव अरोड़ा और वरुण चक्रवर्ती। इसके बाद क्या कीजिए, चेतन सकारिया, मिचेल स्टार्क और वैभव अरोड़ा, फिर उस टीम से वरुण चक्रवर्ती को ड्रॉप कर दीजिए, ठीक है। ये तीन प्लेयर आपके इसी तरीके से रोटेट आप लोग कर सकते हैं। सेकेंड इनिंग का बैटिंग ऑर्डर, सबसे पहले आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के हमेशा शिकायत होता है स्क्रीनशॉट को लेकर, तो प्लीज भाई सबसे पहले आप स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अब मैं आगे समझा रहा हूं, आई होप कि आप लोगों ने ले लिया होगा। चलिए अब चार जो मैचेज हुए हैं इस ग्राउंड पर, जो अभी लेटेस्ट चार मैचेज हुए हैं यहां पर, ठीक है, उसके अंदर ध्यान से देखा जाए तो पहले मैच में तो यहां पर यहां भी टॉप थ्री प्लेयर जो है वो ठीक ठाक परफॉर्म नहीं किए थे, लेकिन यहां पर कोई एक ओपनर आप देख रहे हैं बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है। 50 प्लस का जो स्कोर है सेकेंड इनिंग में किसी एक बैट्समैन का है। दूसरा बैट्समैन आपको एवरेज पॉइंट्स देगा या फिर नहीं देगा, जो दूसरा ओपनर होगा या तो एवरेज पॉइंट देगा या फिर नहीं देगा, फिर ठीक है। तीन नंबर का प्लेयर आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके दे रहा है, दो बार चला दो बार नहीं चला, लेकिन चार नंबर का प्लेयर आपको एवरेज परफॉर्मेंस करके दे के जा रहा है। इसके बाद देख रहे हैं, इसके बाद किसी का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं आ रहा है, यहीं पर आपको रोटेशन करना है, ठीक है। और सेम कंडीशन आपको यहां भी वही अप्लाई करना है जो कि जिस तरीके से मैंने आपको फर्स्ट मैच में बताया। अब मान लीजिए कि सेकेंड इनिंग में अगर टीम आती है मुंबई इंडियंस, तो क्या करना है, ईशान किशन और रोहित शर्मा दोनों में से किसी एक को रखना है। अगर आपने ईशान किशन को विकेट कीपर के रूप में फिक्स कर रखा है तो फिर आपके पास ऑप्शन बचते हैं रोहित शर्मा। रोहित शर्मा को रख लिए, सूर्य कुमार यादव को रख लिए, तिलक वर्मा को रख लिए, इन चारों को एक टीम में रख लिए। फिर नेक्स्ट कीजिए रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव और हार्दिक पांड्या और नेहल वधेरा, इन दोनों में से किसी एक को लेके जा सकते हैं। नहीं तो अगर आप सूर्य कुमार यादव को भी ड्रॉप कर रहे हैं तो फिर रोहित शर्मा, नेहल वधेरा और टीम डेविड, इन तीनों के साथ एक कॉम्बिनेशन बनाइए, ठीक है। कौन कौन है दिखा देता हूं, रोहित शर्मा, नेहल वधेरा और टिम डेविड। हालांकि इसके चांसेस कम हैं क्योंकि आज इनमें से किसी एक का चलना चांसेस फुल है। देखिए मुझे आज लग रहा है रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव को अच्छा खेलना चाहिए, पिछले दो तीन मैचेस से फ्लॉप है, हालांकि फ्लॉप लिस्ट में भी इनके नाम हैं, आपको आगे मैं दिखाता हूं। सेम कंडीशन यहां भी दिखाई दे रहा है, पी साल्ट और सुनील नारायण दोनों को एक टीम में रखिए, फिर रघुवंशी को ड्रॉप कीजिए, श्रेयस अय्यर को ड्रॉप कीजिए, वेंकटेश अय्यर को उठा लीजिए या फिर रिंकू सिंह को उठा लीजिए, ये कंडीशन हो सकता है। इसके बाद यहां से पी साल्ट और सुनील नारायण, या तो आप दोनों को ड्रॉप कीजिए या फिर दोनों में से किसी एक को ले लीजिए। मान लीजिए हमने सुनील नारायण को उठा लिया, इसके बाद आप रघुवंशी को ड्रॉप कीजिए, फिर आपको उठाना होगा श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर, इन दोनों में से किसी एक को। मान लीजिए कि आपने श्रेयस अय्यर को ले लिया या फिर वेंकटेश अय्यर को ले लिया, इतने सारे लोग हैं, एक एक प्लेयर को भी लोगे तो आपके रोटेशन बिल्कुल परफेक्ट बैठ जाएगा, किसी ना किसी का तो बैठेगा ही, ठीक है। तो सुनील नारायण और श्रेयस अय्यर को मान लीजिए ड्रॉप कर दिया, किसी भाई ने ले लिया वेंकटेश अय्यर को, ठीक है, दो प्लेयर हो गए। तीसरे प्लेयर प्लेयर में आपके पास बचते हैं या तो रिंकू सिंह या फिर आंद्रे रसल। ये कॉम्बिनेशन आपको सेट करनी होगी। सेकेंड इनिंग के जो बॉलिंग ऑर्डर है इसका सबसे पहले आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बाकी की बातें मैं आपको बताता हूं। चलिए अब देखिए सेकेंड इनिंग की बात करते हैं हम लोग। तो सेकेंड इनिंग में लेफ्ट आर्म, सेकेंड इनिंग में अगर लेफ्ट आर्म पेसर्स की बात करें तो लेफ्ट आर्म पेसर्स एक बार चार विकेट लेकर गया, एक बार तीन विकेट लेके गया और एक बार विकेट नहीं मिला, बाकी के टाइम पे एक एक विकेट है। यानी कि दो बार ऐसा हो चुका है कि कोई लेफ्ट आर्म पेसर जो है सेकेंड इनिंग में तीन और चार विकेट लेकर गया हुआ है। और मुंबई से तो नहीं है लेकिन कोलकाता से दो प्लेयर हैं, चेतन सकारिया और मिचेल स्टार्क, ठीक है, ये दोनों पर नजर रखिएगा लेकिन कंटिन्यू नहीं रखना है। अब बात करते हैं राइट आर्म फास्ट बॉलर। देखिए तीन बार फ्लॉप हुआ किसको, ये एक राइट आर्म फास्टर, यहां पर तीन विकेट लिया, फिर चार विकेट, फिर एक विकेट, फिर चार विकेट, यानी कि कहीं ना कहीं सेकेंड इनिंग में विकेट्स ज्यादा गिर रहे हैं। देखिए कैसे सेकेंड इनिंग में विकेट्स ज्यादा गिर रहे हैं, रीजन देखिए, ये देखिए यहां पर एक लेफ्ट आर्म पेसर्स ने चार विकेट लिया, फिर यहां पर जब मैच हुआ तो फिर तीन विकेट गिरा, फिर मैच हुआ यहां पर फिर तीन विकेट गिरा, ठीक है, यहां पर फिर दो दो विकेट का तो रेशियो ऐसे चल ही रहा है। इसके बाद फिर यहां पर चार विकेट गया, फिर यहां पर देखिए चार विकेट गया, यानी कि जो नौ मैचेज हुए हैं दोस्तों, उन नौ मैच में तीन बार ऐसा हुआ है कि चार चार विकेट गिरे हुए हैं, ठीक है, और दो बार ऐसा हुआ है कि तीन तीन विकेट भी गिरे हुए हैं, प्लेयर लेके जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं बॉलर्स डोमिनेट कर सकते हैं सेकेंड इनिंग में, जो यहां पर हमें सिचुएशन देखने को मिल रहा है। यहां पर सेकेंड इनिंग में लेग स्पिनर को अगर बात किया जाए तो जीरो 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 जीरो, सिर्फ दो बार दो दो विकेट मिले हैं, ठीक है, ये एक कंडीशन हमें दिखाई दे रहा है। अब इसका निचोड़ क्या हो सकता है तो देखिए निचोड़ पे अगर बात करें तो एक लेफ्ट आर्म पेसर्स है, दूसरा राइट आर्म पेसर्स है। अब आपको रोटेट करना है राइट आर्म फास्ट बॉलर या फिर लेग स्पिनर। दूसरा राइट आर्म फास्टर ही रखिए या फिर कोई लेग स्पिनर रखिए, यही दो कॉम्बिनेशन आपको सेट करनी पड़ेगी। अभी तक गेमसिस इलेवन, गेमसिस 11 जो कोई अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, जाइए डाउनलोड कीजिए। फ्री एंट्री है, वहां पर आपको कोई पैसे नहीं देने। पचास हजार रुपए का फ्री गिव अवे है। हैशटैग रैंक वन अगर आप आते हैं तो वहां पर आपको पच्चीस हजार रुपए का फर्स्ट प्राइज है फ्री गिव अवे में। फर्स्ट रैंक वाले को पच्चीस हजार, नंबर टू रैंक वाले को आठ हजार, नंबर तीन रैंक वाले को सिक्स के, ऐसे करके वहां पे पैसे मिल रहे हैं। कोई पैसे नहीं देना है दोस्तों, आपको जहां खेलना की मर्जी है खेलो, लेकिन गेमसिस 11 पर अगर आप जाते हो तो वहां पर फ्री एंट्री में आप वहां पर ये अमाउंट जीत सकते हो, क्योंकि वहां पर लोगों की जनसंख्या भी बहुत कम है। और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। और grand eleven G R A N D double one, ठीक है, ग्रैंड इलेवन रेफरल कोड डालिएगा तो आपको वहां से एक्स्ट्रा बोनस भी मिलेगा और उस बोनस का इस्तेमाल आप नेक्स्ट वहां पर बहुत सारे प्राइजेस के, पूल प्राइजेस के वहां पर आपको कॉन्टेस्ट मिलेंगे। प्राइज पूल बीस लाख का कॉन्टेस्ट है, वहां पर आप जाकर वहां पे एंट्री ले सकते हैं। मैक्सिमम पच्चीस हजार से लेकर पैंतीस हजार ही लोग वहां पर खेल रहे हैं। तो यहां पर एक से सौ रैंक आना बहुत ईजी है, आप आ सकते हो। तो एक बार खेलकर ट्राई करो। बहुत सारे भाई जो है, बहुत सारे दोस्त जो हैं यहाँ पर खेलकर अच्छा खासा प्रॉफिट कमा रहे हैं। स्मॉल लीग भी यहाँ पर अच्छा खासा चल रहा है, अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर लोगों की जनसंख्या कम है। जो भी टीमें आ रही हैं अननोन टीमें आ रही हैं, और हमारी टीमें हमेशा, चाहे हमारी टीमें फ्लॉप भी होंगी ना, तो भी बाहरी के लोगों की टीमों से हमारी टीमें बेहतर होती हैं। ठीक है, तो जाकर ज्वाइन कीजिए, देखिए कैसा लग रहा है। और आज के मैच का सवाल है, इस पे कमेंट दोस्तों जरूर कीजिएगा आप लोग। फर्स्ट टाइम मैं ये कर रहा हूं, इससे पहले भी था। आज के मैच में KKR वर्सेज एमआई, ठीक है, का मैच है। अगर कोई भी टीम मैच जीतती है, जिसका सही सवाल जवाब होगा, उस शख्सियत को मैं अपने तरफ से पांच सौ रुपए का फ्री गिव अवे दूंगा, एक ही इंसान को। ठीक है, सवाल यह है कि केकेआर और एमआई कितना रन या कितने विकेट से, कितने रन या कितने विकेट से हारेगी कोई भी टीम। अगर केकेआर मान के चल, चले आपको लगता है कि केकेआर हारेगी, तो आपको लिखना केकेआर 25 रन से हारेगी, या फिर केकेआर 5 विकेट से हारेगी, या फिर मुंबई इंडियंस 5 विकेट से हारेगी। आपको जो भी लग रहा है, कोई ना कोई एक टीम हारेगी, और सही जवाब देने वाले को मेरे तरफ से पांच सौ रुपए का फ्री गिव अवे। और वो इसलिए कि बहुत सारे भाइयों का लॉस हो रहा है, तो आपको यहां से प्रॉफिट में देने वाला हूं।
ठीक है। और कल से फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट वाले को भी पांच सौ रुपए का फ्री गिव अवे देने वाला हूं। फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट वाले को कल की वीडियो से जो भी वीडियो आएगा, और वीडियो आने के एक घंटा पहले मैं टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा, इतने टाइम पर जो है वीडियो आएगी। First like first comment five hundred rupees, यहां से भी आप अपना प्रॉफिट कमा सकते हो, ठीक है। लेकिन इस सवाल का जो सही जवाब देगा उसको पांच सौ रुपए का फ्री गिव अवे है। देखते हैं किसकी किस्मत चलती है। चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा मुंबई इंडियंस के बैट्समैन 2024 में कैसा खेले। देखिए ये जो रेड मार्क है ये मुंबई का ग्राउंड है, क्लियर है। जो रेड मार्क है ये मुंबई का ग्राउंड है, बाकी जो है वो अदर ग्राउंड पे इनके मैचेज हैं। ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ईशान किशन और रोहित शर्मा की। इस ग्राउंड पर इन लोगों के रिकॉर्ड देखिए। रोहित ईशान किशन 16 रन, 42 रन, उनहत्तर रन, 23 रन, और रोहित शर्मा एक बार फ्लॉप हुए, बाकी तीन बार बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस है, ठीक है। देख रहे हैं, मतलब कि जो बेहतरीन परफॉर्मेंस इनकी दिखाई दे रही है ये मुंबई के ग्राउंड पर है। और इसके पहले अगर ध्यान से देखा जाए तो 36 रन और बाकी तीन मैच से फ्लॉप चले जा रहे हैं। इनफैक्ट ईशान किशन भी तीन मैच से फ्लॉप चले जा रहे हैं, सिर्फ लास्ट मैच में 32 रन बना था। तो आज इनके चलने के चांसेस मुझे दिखाई दे रहे हैं। तिलक वर्मा जो कि इस ग्राउंड पे 32 और 31 है और दो बार फ्लॉप भी हुए हैं, तो तिलक वर्मा का थोड़ा सा चांसेज आज कम लग रहा है, लेकिन बाकी अदर ग्राउंड पे तिलक वर्मा का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, आप देख रहे हैं, ठीक है। टीम डेविड की बात करते हैं, इस ग्राउंड पे दो बार फ्लॉप हुए हैं, एक बार 45 रन है, उसके पहले ये लास्ट के दो मैच में बहुत अच्छा करके गए हैं। हार्दिक पांड्या का भी इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड अच्छा है, दो बार दो बार फ्लॉप हुए हैं, लेकिन एक बार ही 46 रन है, इनका कुछ मिला जुला असर दिखाई दे रहा है। सूर्य कुमार यादव की बात करते हैं, इस ग्राउंड पे दो बार फ्लॉप हुए हैं, देख लीजिए सूर्य कुमार यादव इस ग्राउंड पर दो बार फ्लॉप हुए हैं और एक बार बावन रन बनाए हैं। और इसके पहले, इसके बाद देखें एक बार अठहत्तर, दस और 26 कुछ खास नहीं है, मतलब फ्लॉप ही चले जा रहे हैं पिछले तीन मैच से। तो आज मुझे लग रहा है थोड़ा सा जो प्लेयर अच्छे खेलने चाहिए, रोहित, ईशान किशन, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव और एक हार्दिक पांड्या, ठीक है। बाकी न, एन वधेरा का इस ग्राउंड पे अभी तक ये कोई मैचेज नहीं खेले हैं, इसलिए कोई रिकॉर्ड नहीं है। एमआई के बॉलर्स की बात कर लेते हैं तो देखिए हार्दिक पांड्या इस ग्राउंड पे दो बार बॉलिंग किए, एक बार दो विकेट, एक बार एक विकेट मिला है। बाकी के जगहों पर भी इनको दो दो बार विकेट नहीं मिले हैं, बाकी एक एक विकेट मिला हुआ है, दो विकेट। जसप्रीत बुमराह की बात कर लेते हैं, ये वही ग्राउंड है जहां पर जसप्रीत बुमराह ने फर्स्ट इनिंग में पांच विकेट लिए हैं। याद रखिएगा फर्स्ट इनिंग फर्स्ट इनिंग में पांच विकेट लिया है जसप्रीत बुमराह ने, फिर दो विकेट सेकंड इनिंग में, सेकंड इनिंग में विकेट नहीं मिला और एक बार फर्स्ट इनिंग में भी विकेट नहीं मिला। तो अगर जसप्रीत बुमराह फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करेंगे तो सीवीसी ट्राई कर लीजिएगा। पीयूष चावला की बात करें, दो बार यहां पर खेले हैं, इनको विकेट नहीं मिला है। मोहम्मद नाबी को भी इस ग्राउंड पर बॉलिंग करते हैं, लेकिन फिलहाल इनको कोई विकेट नहीं मिला हुआ है। और अदर जगह देखा जाए तो लास्ट के दो मैच में इनको एक एक विकेट मिले हुए हैं। जसप्रीत बुमराह भी पिछले तीन मैच से कुछ खास नहीं करके गए हैं, जो आपको दिख रहा है, ठीक है। इसके बाद कोइटजिया की बात करें तो कोइटजिया भी यहां पर चार विकेट लेके जा चुका है।
एक ही मैच ऐसा हुआ है जब कोइटिया को विकेट नहीं मिला है, नहीं तो इस ग्राउंड पर ये से भी विकेट मिल रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद लास्ट मैच में एक विकेट मिला, इसके पहले विकेट नहीं मिला था। आकाश मधवाल खेलेगा तो देखिएगा, नुवन तुषारा अभी तक इस ग्राउंड पर नहीं खेले हैं, और अगर आकाश मधवाल खेलेंगे तो देखिएगा एक मैच में तीन विकेट, इसके बाद एक विकेट, बाकी दो मैच में विकेट नहीं मिले हुए हैं। ये कुछ है, ये ग्राउंड का भी रिकॉर्ड मैंने आपको दिखा दिया। अब बात कर लेते हैं केकेआर के बैट्समैन की। केकेआर के बैट्समैन की तरफ से देखा जाए पी साल्ट भी अच्छे खासे फॉर्म में है, लेकिन यहां से दोस्तों आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं हट जाता हूं। यहां से आप लोगों को एक चीज मार्क करनी है कि कौन फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेल रहा है, कौन सेकेंड इनिंग में अच्छा खेल रहा है। सुनील नारायण की अगर थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए तो यहां पर देखिए सुनील नारायण का फर्स्ट इनिंग में दो रन पर आउट हुए हैं, इसके बाद फर्स्ट सेकेंड इनिंग में छह रन पर आउट हुए हैं, फर्स्ट इनिंग में यहां पर दस रन पर आउट हुए हैं और सेकेंड इनिंग में पंद्रह रन पर आउट हुए हैं। ऐसा नहीं है कि ये खिलाड़ी कंटिन्यू परफॉर्मेंस दे रहा है, दे रहा है, इसलिए दे रहा है। सैंतालीस, पचासी, ठीक है, फर्स्ट इनिंग में सत्ताईस का भी है तो उसको छोड़ देते हैं, ठीक है, यहाँ पर इकहत्तर, यहाँ पे एक सौ नौ, यानी कि आप दोस्तों एक बात समझिएगा कि फर्स्ट इनिंग में पचासी, फर्स्ट इनिंग में एक सौ नौ, फर्स्ट इनिंग में इकहत्तर, लेकिन फर्स्ट इनिंग में दस पर भी आउट हुए, फर्स्ट इनिंग में सत्ताईस पर भी आउट हुए हैं, फर्स्ट इनिंग में दो पर भी आउट हुए हैं और सेकेंड इनिंग में एक बार पंद्रह रन पर आउट हुए हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये फर्स्ट इनिंग में थोड़ा सा आउट होने के भी चांसेज इनके दिखाई देते हैं, फिफ्टी फिफ्टी है। तो आप लोग सुनील नारायण को भी अपने टीम में फिक्स मत कीजिएगा, लेकिन फिक्स करने के पीछे रीजन भी हो सकता है क्योंकि ये खिलाड़ी भाई चार ओवर बॉलिंग भी कर रहा है, तो हो सकता है कहीं ना कहीं से ये डीटी बनकर जाए। सीबीसी मत ट्राई करो। 42% का सिलेक्शन है, बहुत हाई है, फिर भी आपका दिल कर रहा है तो आप रख लेना। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि मत ही बनाओ, आपकी मर्जी है। आंद्रे रसल की बात कर लेते हैं। देखिए पहले मैच में चौसठ बनाया, फिर इकतालीस बनाया, और कब बनाया ये भी ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट इनिंग में चौसठ, फर्स्ट इनिंग में इकतालीस, फिर फर्स्ट इनिंग में दस, फर्स्ट इनिंग में तेरह, फर्स्ट इनिंग में सत्ताईस, फर्स्ट इनिंग में चौबीस, सेकेंड इनिंग में ग्यारह। क्योंकि अभी तक ज्यादातर टाइम जो है केकेआर फर्स्ट बैटिंग ही कर रही है, तो आंद्रे रसल का ये रिकॉर्ड है आपके सामने। रिंकू सिंह इस साल अभी कुछ खास नहीं कर रहे हैं। रमनदीप सिंह को जब मौका मिल रहा है तो कभी कभार ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके जा रहे हैं। इसके बाद बात करते हैं पी साल्ट की। पी साल्ट का देखिए फर्स्ट इनिंग में चौवन, सेकेंड इनिंग में तीस, फर्स्ट इनिंग में अठारह पे, यहाँ पे फर्स्ट इनिंग में देखिए, और ये लास्ट के तीन मैच तो भाई साहब धुआं उड़ा दिया। लेकिन आज के मैच में मैं इनको अपने टीम से ड्रॉप करूंगा, चाहे ये आज 500 रन अकेले बना दे फिर भी मैं इसे ड्रॉप करूंगा। बहुत हो गया यार, ये लोग हमेशा चलते रहेंगे तो बाकी के प्लेयर क्या करेंगे। अब बात कर लेते हैं केकेआर के बॉलर्स जो 2024 में अच्छा कर रहे हैं। तो देखिए लास्ट मैच में वरुण चक्रवर्ती ने तीन विकेट लिए थे, इसके पहले जीरो भी विकेट मिला है, जीरो जीरो। और फर्स्ट इनिंग में इनके रिकॉर्ड अगर देखा जाए तो विकेट भी नहीं मिला, यहाँ पर एक विकेट मिले हैं, वहां पे तीन विकेट मिला। बाकी सेकेंड इनिंग में ये कंटिन्यू विकेट लेके जा रहे हैं, देख रहे हैं एक बार विकेट नहीं मिला है, तो मिला जुला असर है। जो चूंकि एक आपको ये देखना है कि किस बॉलर को हमें किस कंडीशन में रखना है सेकेंड इनिंग में लेग स्पिनर को ज्यादा विकेट मिल रहा है या फर्स्ट इनिंग में ज्यादा विकेट मिल रहा है, जो मैंने आपको आगे बताया उसी के अकॉर्डिंग ही आपको वरुण चक्रवर्ती को रोटेट करना है, फिक्स नहीं करना। सुनील नारायण का इसलिए रखना जरूरी है क्योंकि आप देखिए इस खिलाड़ी ने अभी तक जितने भी मैचेस खेले हैं हर मैच में रन बनाया, भले ही फ्लॉप हुआ, लेकिन कंटिन्यू आप देख रहे हैं कंटिन्यू इस खिलाड़ी ने एक विकेट कम से कम जरूर लिया है। इसलिए थोड़ा सा ड्रॉप ड्रॉप करना रिस्की होगा, ड्रॉप करना रिस्की होगा, लेकिन सीवीसी बनाना आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन इग्नोरेंस में डाल दो, ड्रॉप करना रिस्की होगा। आंद्रे रसल की बात करें, इनको ज्यादा ओवर मिलता नहीं है वैसे। यहां पर देखिए एक एक ओवर, एक ओवर, एक ओवर, एक ओवर, यहां भी एक ओवर, दो ओवर। तो जब जब इनको दो से तीन ओवर मिले हैं तो ऐसा नहीं है विकेट भी इन्होंने दो तीन विकेट लेकर गए हुए हैं, ठीक है। और ज्यादातर सेकेंड इनिंग में भी ये विकेट लेके गए हैं, फर्स्ट इनिंग में भी है, बट एक ओवर दिया जा रहा है, ज्यादा ओवर मिल नहीं रहा है। अगर कोई आज राइट आर्म फास्टर नहीं आता है और धुनाई होती है अच्छी खासी, अच्छी खासी अगर रोहित शर्मा, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव के हाथों धुनाई होती है इनके बॉलर्स की, तो फिर रसल को भी लेके आया जा सकता है बॉलिंग में। ये अवेलेबल नहीं है। मिचेल स्टार्क की बात कर लेते हैं, शुरुआत में दो ओवर, दो मैच में विकेट नहीं मिला, यहाँ भी नहीं मिला, यहाँ भी नहीं मिला, बाकी सिर्फ एक ही बार तीन विकेट है। अभी तक मिचेल स्टार्क का जो खौफ था वो अभी दिखाई नहीं दिया इस आईपीएल के अंदर। वैभव अरोड़ा का कंटिन्यू विकेट मिल रहा है, आप देख रहे हैं हमेशा, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आप टीम बनाइएगा। एमआई के batsman head to head, MI के जो बैट्समैन है वो हेड टू हेड में कैसा परफॉर्मेंस किए। ईशान किशन एक रन फ्लॉप, चौदह फ्लॉप, चौदह फ्लॉप, इक्यावन और अट्ठावन। देखिए एक चीज जो आपको देखना चाहिए क्या कि फर्स्ट इनिंग में तीन बार खेले और तीनों इनिंग में फर्स्ट इनिंग में ईशान किशन फ्लॉप हुए हैं, बट सेकेंड इनिंग में इस खिलाड़ी ने जबरदस्त परफॉर्मेंस किया है। कहां पर? केकेआर के अगेंस्ट। रोहित शर्मा फर्स्ट इनिंग में दो बार अच्छा खेले हैं, सेकेंड इनिंग में ये फ्लॉप हुए हैं, एक बार फर्स्ट इनिंग में भी फ्लॉप हुए। इसके बाद तिलक वर्मा की बात करते हैं, अड़तीस रन फर्स्ट इनिंग में और एक बार सेकेंड इनिंग में तीस रन। और एस कुमार यादव की बात करते हैं, अच्छा परफॉर्मेंस है हेड टू हेड में, ठीक है, चाहे वो फर्स्ट इनिंग हो या सेकेंड इनिंग हो, परफॉर्मेंस अच्छा दिखाई दे रहा है। नहल वधेरा की बात करें तो सिर्फ एक ही बार खेला है, छह रन बनाया। मुंबई इंडियंस के बॉलर्स, हालांकि ज्यादातर बॉलर्स तो चेंज हो चुके हैं। जसप्रीत बुमराह की बात करते हैं, तीन विकेट और पांच विकेट भी लेकर गए हुए हैं। अब ध्यान से देखिएगा, सेकेंड इनिंग में विकेट नहीं मिला। मैं आपको क्या बोलता हूं, जसप्रीत बुमराह फर्स्ट इनिंग में बहुत ज्यादा विकेट लेते हैं, सेकेंड इनिंग में या तो एक आध विकेट मिल जाएगा या फिर नहीं भी मिलता है। सेकेंड इनिंग में एक बार तीन विकेट मिला, लेकिन देखिए फर्स्ट इनिंग में सीधा पांच बार, फर्स्ट सेकेंड इनिंग में विकेट नहीं मिला, सेकेंड इनिंग में विकेट नहीं मिला, फर्स्ट इनिंग में पांच विकेट। पीयूष चावला एक बार खेले हैं और चार ओवर में एक विकेट मिले और किसी का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि बाकी लोग तो सारे चेंज हो चुके हैं दोस्त। केकेआर के batsman head to head, Venkatesh Iyer important क्यों है देखिए इस खिलाड़ी को, मुंबई के अगेंस्ट कंटिन्यू परफॉर्मेंस करके जा रहा है वेंकटेश अय्यर, इसलिए मैं कहूंगा कि श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर इन दोनों को रोटेशन में जरूर डालिएगा, ठीक है। कहीं ना कहीं सेकंड इनिंग में तिरपन, सेकंड इनिंग में पचास, फर्स्ट इनिंग में तैंतालीस, फर्स्ट इनिंग में एक सौ चार रन बनाकर गया हुआ है। नीतीश राणा खेल नहीं रहे हैं। सुनील नारायण एक बार खेले हैं हेड टू हेड में, दो रन बनाए थे। आंद्रे रसल का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है हेड टू हेड में। रिंकू सिंह दो बार खेला, तेईस और अठारह है, और किसी का परफॉर्मेंस नहीं है हेड टू हेड का। केकेआर के बॉलर्स की बात कर लेते हैं। वरुण चक्रवर्ती एक बार विकेट नहीं मिला, उसके बाद आप देख रहे हैं कंटिन्यू एक एक विकेट मिले हुए हैं। सुनील नारायण को एक बार विकेट मिला है, बाकी कंटिन्यू तीन बार हेड टू हेड में मुंबई के अगेंस्ट इनको विकेट्स नहीं मिले हैं। आंद्रे रसल की बात कर लेते हैं, एक बार फर्स्ट इनिंग में दो ओवर में पांच विकेट, इसके बाद दो बार विकेट नहीं मिला, फिर सेकेंड इनिंग में तीन ओवर में दो विकेट, इसके बाद विकेट नहीं मिला। तो कहीं ना कहीं आंद्रे रसल को विकेट्स मिलते हैं। मैंने इसीलिए बोला कि अगर इनके बॉलर्स की धुनाई होती है तो आंद्रे रसल आकर बीच में विकेट ले सकते हैं, ठीक है। रोटेट कर लीजिएगा आंद्रे रसल और सुनील नारायण को एक दूसरे के साथ। अब बात कर लेते हैं आज के मैच में मुंबई और कोलकाता के साइड से पावर प्ले और डेथ के ओवर्स कौन कौन डाल सकता है। मुंबई की तरफ से नुवन थुसारा है, जसप्रीत बुमराह है और जी कोएट्जिया है, ये आपको ओवर डालते हुए दिखाई देंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके सामने है, ठीक है। कोएट्जिया जो है बीसवां ओवर डाल सकता है और हार्दिक पांड्या उन्नीसवां, जसप्रीत बुमराह से सत्रह या अठारहवां ओवर डलवाया जा सकता है, ठीक है। कोलकाता से बात करते हैं, मिचेल स्टार्क पहला और तीसरा, वैभव अरोड़ा दूसरा और चौथा, चेतन सकारिया भी आएंगे तो बॉलिंग करेंगे पावर प्ले में। इसके बाद बीसवां ओवर जो है आंद्रे रसल डाल सकते हैं, वैभव अरोड़ा अठारहवां, मिचेल स्टार्क सत्रह और उन्नीस, सोलह ओवर वरुण चक्रवर्ती। मुंबई इंडियंस के जो प्लेयर हैं वेन्यू पर किसका रिकॉर्ड क्या है? ईशान किशन पच्चीस मैच में सत्ताईस का एवरेज है, रोहित शर्मा का पैंतीस का एवरेज है, सूर्य कुमार यादव का छत्तीस का एवरेज है और तिलक वर्मा का तीस का है, हार्दिक पांड्या का उनतीस का है, टिम डेविड का तैंतालीस का है, नेहल वधेरा सात मैच में चौबीस का एवरेज है और मोहम्मद नाबी का तीन मैच में मात्र पच्चीस का एवरेज है। बॉलर की बात करें तो इस ग्राउंड पर सबसे ज्यादा विकेट्स किसे मिले हैं तो देखिए जसप्रीत बुमराह चालीस मैच में छियालीस विकेट है और हार्दिक पांड्या का बत्तीस मैच में पच्चीस विकेट है, कोएट्जिया का चार मैच में छह विकेट है, बाकी नाबी का पांच में दो है और पीयूष चावला का सोलह में बारह है। तो यहां पर कोएट्जिया और जसप्रीत बुमराह ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। नुवन थुसारा अभी तक खेले नहीं है। मुंबई के प्लेयर्स के हेड टू हेड की बात करें, Ishan Kishan head to head में उनतीस का एवरेज है, ठीक है। रोहित शर्मा का हेड टू हेड में तैंतालीस का एवरेज है, सूर्य कुमार यादव का हेड टू हेड में अड़तालीस का एवरेज है, हार्दिक पांड्या का छप्पन का एवरेज है और टिम डेविड का सैंतीस का है, तिलक वर्मा का सैंतीस का है, मोहम्मद नाबी का दो मैच में पच्चीस का एवरेज है। तो यहां से इंपॉर्टेंट प्लेयर फिर से निकल के आ रहे हैं, कौन कौन? रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, ये बहुत इंपॉर्टेंट निकल के आ रहे हैं। इसके बाद हार्दिक पांड्या का भी रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। ये तीन प्लेयर के रिकॉर्ड्स हेड टू हेड में बहुत बढ़िया है। बॉलर की बात करें, हार्दिक पांड्या दस मैच में ग्यारह विकेट, नाबी दो मैच में दो wicket, Coetzee head to head खेले नहीं है, पीयूष चावला बारह मैच में ग्यारह विकेट और जसप्रीत बुमराह का देखिए सोलह मैच में बीस विकेट है। हर जगह से जसप्रीत बुमराह आज बाहर निकल के आ रहे हैं।
मुंबई के प्लेयर्स का स्टेट्स हेड टू हेड नहीं, ये है आपको फर्स्ट इनिंग के रिसेंट फॉर्म, सेकंड इनिंग के रिसेंट फॉर्म, आईपीएल के रिकॉर्ड, ये सारा एक जगह इकट्ठा कर दिया ताकि अगर आपको अलग अलग समझ में ना आए तो एक साथ इकट्ठा भी आपको समझ में आ सकता है। सबसे पहले आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे की चीजें बता देता हूं। यहां पर देखिए ईशान किशन का सेकंड इनिंग में बत्तीस का एवरेज है, मैंने आपको पहले भी बताया। रोहित शर्मा दोनों इनिंग में लगभग बराबर है। सूर्य कुमार यादव फर्स्ट इनिंग में चौंतीस का एवरेज है। तिलक वर्मा का फर्स्ट इनिंग में पैंतालीस का, सेकंड इनिंग में चालीस का एवरेज है। और हार्दिक पांड्या का फर्स्ट इनिंग में बत्तीस एवरेज, उनतीस का विकेट है, अट्ठाईस का एवरेज और तीस का है सेकेंड इनिंग में। नेहल वधेरा फर्स्ट इनिंग में छत्तीस का एवरेज है और टीम डेविड का सेकेंड इनिंग में एवरेज अच्छा है। नाबी का फर्स्ट इनिंग में बारह का एवरेज है, सेकेंड इनिंग में सत्रह का एवरेज है और विकेट्स लगभग दोनों में सेम है। फर्स्ट इनिंग में जसप्रीत बुमराह तिहत्तर विकेट, सेकेंड इनिंग में छियासी विकेट है और यहाँ पे पीयूष चावला का निन्यानवे विकेट और फर्स्ट इनिंग में सेकेंड इनिंग में चौरासी विकेट है। मैचेज पर भी डिपेंड करता है कौन कितना मैचेज खेला है, मैचेज बहुत इंपॉर्टेंट है। नुवन थुसारा का अभी तो खेले ही है हाल फिलहाल, सेकेंड इनिंग में विकेट लेके गए हैं। कोलकाता के प्लेयर्स की बात करते हैं वेन्यू रिकॉर्ड, ठीक है, कि वेन्यू पे कौन कौन कैसा खेला है। पी साल्ट अभी तक खेले नहीं, रघुवंशी खेले नहीं, सुनील नारायण आठ मैच खेले हैं, तीस रन बनाए हैं, पांच का एवरेज है। श्रेयस अय्यर सात मैच में सैंतीस का एवरेज है। वेंकटेश अय्यर चार मैच में बत्तीस का एवरेज है और रिंकू सिंह का चार मैच में उनतीस का एवरेज है। आंद्रे रसल का नौ मैच में सत्ताईस का एवरेज है और रमनदीप सिंह का दो में सत्ताईस है। अब हम बात कर लेते हैं सुनील नारायण का, चौदह मैच में तेरह विकेट, आंद्रे रसल नौ मैच में पांच विकेट है वेन्यू पे, समझिएगा। मिचेल स्टार्क दो मैच में एक विकेट है, वरुण चक्रवर्ती पांच मैच में पांच विकेट, सकारिया का सात मैच में आठ विकेट है और वैभव अरोड़ा अभी तक खेले नहीं है। तो वेन्यू का जो रिकॉर्ड है ना कोलकाता के बॉलर्स का, उनका बस एवरेज है, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छा है, अच्छा नहीं है, एवरेज है या फिर एवरेज से बिलो है। अब आते हैं हेड टू हेड कि हेड टू हेड का क्या रिकॉर्ड है। तो पी साल्ट भी हेड टू हेड में अभी तक खेले नहीं है, सुनील नारायण का भी आप देख रहे हैं एवरेज अच्छा नहीं है। यहां से एवरेज किसका अच्छा निकल के आ रहा है, वेंकटेश अय्यर का चार मैच में तिरासी का एवरेज है, देख लीजिए। इसके बाद श्रेयस अय्यर का है सोलह मैच में उनतीस का एवरेज, बाकियों का किसी का कुछ खास एवरेज नहीं है, ठीक है। अब बात करें विकेट का, तो सुनील नारायण इक्कीस मैच में तेईस विकेट है, आंद्रे रसल का सोलह मैच में तेरह विकेट, स्टार्क का तीन में तीन है, वरुण चक्रवर्ती छह मैच में पांच विकेट, चेतन सकारिया का दो मैच में एक विकेट और वैभव अरोड़ा का एक मैच में एक विकेट। यहां भी आपको इंपॉर्टेंट नजर नहीं आ रहे हैं सिवाय एक सुनील नारायण के। आंद्रे रसल का भी सोलह मैच में तेरह विकेट ही है। अब बात कर लेते हैं स्टेट्स, कौन कब अच्छा खेलता है, फर्स्ट इनिंग में कौन अच्छा खेलता है, सेकंड इनिंग में कौन अच्छा खेलता है। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने। चलिए अब यहां से हम लोग डिसाइड कर लेते हैं। सबसे पहले पी साल्ट सेकंड इनिंग में पी साल्ट का जो है सेकेंड इनिंग में कितने का एवरेज है, 47 का एवरेज है, और सुनील नारायण का 20 का और 17 का है। ये आईपीएल का रिकॉर्ड था पिछले साल से अभी तक जो चले जा रहा है। रघुवंशी फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेलते हैं, श्रेयस अय्यर फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग दोनों लगभग बराबर है। वेंकटेश का सेकंड इनिंग में रिकॉर्ड अच्छा रहता है। रिंकू सिंह का बावन का एवरेज है सेकंड इनिंग में। Andre Russell first inning first batting में थोड़ा सा रिकॉर्ड अच्छा रहता है, याद रखिएगा। इसके बाद मिचेल स्टार्क फर्स्ट इनिंग में सत्ताईस विकेट, सेकंड इनिंग में चौदह wicket. Varun Chakravarthy first inning में इकतीस, सेकंड में बयालीस है। और चेतन सकारिया का सत्रह विकेट फर्स्ट इनिंग में है, तीन विकेट सेकंड इनिंग में है। वैभव अरोड़ा का छह विकेट फर्स्ट में और ग्यारह विकेट सेकंड में। यहां से आप ये रोटेशन कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये कुछ स्टेट्स थे, रिकॉर्ड्स थे जो इंपॉर्टेंट था। अब आइए बात कर लेते हैं थोड़ा सा आज के जो लिस्ट है वो क्या कहता है, फ्लॉप लिस्ट क्या कहता है। दोस्तों फ्लॉप लिस्ट का यूज बहुत जरूरी है। ये प्लेयर्स में जो आपके सामने लेके आया हूं ये सारे हायर सिलेक्शन परसेंट के खिलाड़ी हैं जिनको आज किस तरीके से यूज करना है। पी साल्ट है 91% का सिलेक्शन है, सुनील नारायण 95% का है, सूर्य कुमार यादव तिहत्तर percent, Rohit Sharma 79 percent, Jasprit Bumrah 83 percent, Andre Russell 78 percent, Tilak Varma 72 percent और श्रेयस अय्यर जो है 78 परसेंट। ये टोटल आपके सामने दोस्तों कितने खिलाड़ी दिखाई दे रहे हैं, देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है। ये आठ खिलाड़ी जो है आपको दिखाई दे रहे हैं टोटल आज के मैच में। अब इनमें से तीन से चार प्लेयर आज के मैच में, तीन मिनिमम तीन मैक्सिमम चार प्लेयर आज के मैच में फ्लॉप हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, लेकिन तीन का कंफर्मेशन है। आज के मैच में तीन खिलाड़ी किसी भी कंडीशन में इसमें से फ्लॉप होंगे, मैक्सिमम चार भी जा सकता है। रोटेशन कैसे करना है देखिए, जैसे कि मान लेते हैं हमने रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव को रखा, ठीक है, तो फिर उस कंडीशन में ज्यादातर चांसेज है कि बुमराह शायद उतना परफॉर्म ना कर पाए, ठीक है। उसी तरीके से पी साल्ट, सुनील नारायण अगर अच्छा परफॉर्म करके जाते हैं, ठीक है, तो कम चांसेज होता है कि फिर आंद्रे रसल जो है वो परफॉर्म ना कर पाए। इसके बाद अगर सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, बुमराह, अगर आप इन तीनों को लेकर जा रहे हो तो मात्र 10% चांस है कि फिर तिलक वर्मा आपको ड्रीम टीम में दिखाई देंगे। तो ये कंडीशन है, मतलब इसी तरीके से रोटेशन करना है, बैट्समैन और बॉलर्स इन सबको रोटेशन करना है। अब आपका जो मेन मैं आपको जो कहने वाला हूं वो यही है कि इन सारे प्लेयर्स को जिसको सब लोग लेकर जाने वाले हैं, इन सभी को आप एक टीम में एक साथ मत रखिएगा। क्लियर है? इन सभी को एक टीम में एक साथ मत रखिएगा, क्योंकि इनमें से कोई तीन या कोई चार प्लेयर जो है आज धोखा देकर जा सकते हैं। कल भी गए थे, आज भी जाएंगे। अब आज बात कर लेते हैं आज के की प्लेयर्स कौन कौन हो सकता है। सबसे पहले मोहम्मद नाबी पर नजर रखिएगा, बहुत कम लोग इनको लेकर जाने वाले हैं राइट आर्म ऑफ ब्रेक के तहत देखा जाए तो, ठीक है। तो मोहम्मद नाबी पर फोकस कीजिएगा आज के मैच में, ये ड्रीम टीम में आ सकते हैं। दूसरे नंबर पे वेंकटेश अय्यर है, मात्र 26% का सिलेक्शन है और आपने देखा लगभग 86% के आसपास का, 86% का इनका स्ट्राइक रेट है, 86 का स्ट्राइक रेट है मुंबई के अगेंस्ट, ठीक है। नहन नेहल वधेरा, इनको भी बहुत कम लोग लेकर जाएंगे, जबकि पिछले मैच में बहुत अच्छा पारी ये खिलाड़ी खेल कर गया था और इन सारे के रिकॉर्ड्स के अकॉर्डिंग ही मैंने की प्लेयर्स डाला हुआ है, ठीक है। सूर्य कुमार यादव पिछले दो मैच से ये भी फ्लॉप चले जा रहे हैं। रघुवंशी अगर फर्स्ट बैट करेगा, अगर केकेआर फर्स्ट बैट करेगी तो ये आपको इंपॉर्टेंट रोल निभा सकते हैं, सात परसेंट का मात्र सिलेक्शन है। इसके बाद पीयूष चावला, ठीक है, दस परसेंट का मात्र सिलेक्शन है। और जसप्रीत बुमराह खास तौर से first bat, sorry first ball. तो ऐसा नहीं है मैं ये कह रहा हूं कि इन सभी खिलाड़ियों को एक साथ रखना है, वो अगर करोगे तो गलती होगी, ठीक है। याद रखिएगा, मैंने आपको पहले भी बोला और ये भी बोल रहा हूं, पहले वाला फ्लॉप प्लेयर की लिस्ट भी और की प्लेयर्स की लिस्ट भी, ये सब एक साथ नहीं चलेंगे, ये बात समझिएगा। तो आपको इनमें से किसी चार को एक साथ रख सकते हैं, मिनिमम तीन मैक्सिमम चार प्लेयर को एक साथ रख के जा सकते हैं, ठीक है। एक दो तीन चार पांच छह सात प्लेयर आपके सामने आज दिखाई दे रहे हैं, ये कुछ हैं जो आज के मैच के की प्लेयर्स हो सकते हैं। दोस्तों ये मैंने टाइम लिखा है फाइव पी एम, आज पांच बजे तक मैं आपको टेलीग्राम पे छः छः टीम, छः छः टीम बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग सेकंड में भेजूंगा, ठीक है, ताकि आप लोग उसको अच्छे से समझ के पाँच बजे एक्यूरेट भेजूंगा मैं, ताकि आप लोग अच्छे से समझ सको। और वो जो कि जो भी टीम भेजूंगा वो मैं रोटेट करते हुए ही भेजूंगा। मैं अगर यहाँ पर बताऊंगा तो वीडियो और भी लंबी हो जाएगी, ऑलरेडी बहुत लंबी है, लोग बोल रहे हैं कि बहुत लंबी जा रही है। तो मैं पाँच बजे आपको टीम रेडी करके भेजूंगा कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ, पॉसिबल कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ भेजूंगा। आप लोगों को चेंजेस उसी के अंदर आप लोग कर सकते हैं। फिलहाल ये सारा डिटेल था, I hope इससे आप लोगों को बहुत सारी हेल्प मिली होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।